अब हम आगे देखते हैं कि हमने ये जो फॉर्मूले पढ़े, integral of tan x, integral of cot x, integral of sec and integral of cosec, ठीक है ना। अ, इस पे बेस्ड हमें क्वेश्चंस कैसे मिलेंगे। इसमें भी आपको, अ, दो या तीन टाइप के क्वेश्चंस मिलते हैं जो मैं आपको वन बाय वन बताऊंगा। अ, पहले हम फर्स्ट टाइप करेंगे जहाँ पे हमें कुछ ट्रिगोनोमेट्रिक, अ, क्वेश्चन जो है ट्रिगोनोमेट्रिक फॉर्म में होगा, जिसको हम सिंप्लीफाई करेंगे और हमें वो tan के फॉर्म में। मैं एक एग्जांपल लेता हूँ। आपको बोला है one upon one plus cos two x, ठीक है, one upon one plus cos two x, और ये जो one plus cos two x है ये रूट के अंदर है। अब देखिए यहाँ पे मुझे trigonometric identities like one plus cos two x, trigonometric identities अच्छे से मालूम हो, जो हम पीछे डिफ्रेंसिएशन में भी हमने यूज किया था, integration में भी हमें यूज करना है। तो मैं बता दूं one plus cos two x is two cos square x, one minus cos two x is two sine square x. अब इसी में अगर मैं टू हटा देता हूं तो ये वन प्लस कॉस एक्स बन जाता है। यहाँ मैंने अगर x को, अ, टू एक्स को x बना दिया तो यहाँ x को मुझे x बाई टू, यानी अगर मैं यहाँ हाफ कर रहा हूँ तो यहाँ भी हाफ करना पड़ेगा। तो one plus cos x becomes two cos square x by two. Similarly one minus cos x becomes two sine squared x by two, ठीक है ना। तो ये फॉर्मूले मुझे याद रखने होंगे। फिर one plus sine two x, ये ध्यान रखिए, इसको आप cos of x minus sine of x whole square ऐसे लिख सकते हैं। तो, अ, ये फॉर्मूला हम याद रखेंगे, है ना। सिमिलरली अगर, अ, सॉरी प्लस, आई एम सॉरी, यहाँ प्लस है तो यहाँ भी प्लस होगा, यहाँ माइनस है तो यहाँ भी माइनस होगा, ठीक है। It is other way round. One plus sine x होगा तो कॉस प्लस साइन हो जाएगा, वन माइनस साइन होगा तो कॉस माइनस साइन हो जाएगा, ठीक है। तो ये फॉर्मूले हम वन बाय वन यूज करेंगे। अभी मैं आपको इसका सोल्यूशन बताता हूँ। देखिए ये है बहुत simple. One upon under root, now what is one plus cos two x, formula हम अगर रेफर करते हैं, जैसे मेरे पास अगर ये चार्ट है तो मैं चार्ट में देखूंगा one plus cos two x two cos square x by two बन रहा है, तो one plus cos two x क्या बन गया। अच्छा, अब आगे क्या करना है, अब देखिए ये अंडर रूट लगा हुआ है इधर, है ना, और यहाँ पे two into cos square x by two है, तो मैं इसको अलग अलग भी तो कर सकता हूँ, अंडर रूट टू और अंडर रूट ऑफ ऐसे लिख सकता हूँ, है ना, क्योंकि मालूम है मुझे under root of a b को रूट ए रूट बी ऐसे अलग अलग लिखा जा सकता है, ठीक है। बात समझ में आ गई। नाउ अब मुझे करना क्या है, ये रूट टू जो है बाहर ले लिया, वन अपॉन रूट टू मैंने बाहर ले लिया, integral के अंदर मेरे पास बचेगा वन। अब देखिए ये वन है ना, इसको वन इंटू वन किया तो एक वन बाहर आ गया, एक अंदर आ गया, ठीक है। अब देखो under root cos square x by two, root और स्क्वायर हट जाएगा, है ना, under root of x square is x. तो हम उस कॉन्सेप्ट से अगर चलते हैं तो under root of cos square x by, not x by two, cos square x, I am sorry मैंने एक्स बाई टू लिख दिया था गलती से। One plus cos two x का फॉर्मूला कॉस स्क्वायर एक्स होता है, नॉट एक्स बाई टू, मैंने गलती से लिख दिया था। तो under root cos square x बन जाएगा simply cos x. Now what is one upon cos, ये तो मुझे मालूम है, ठीक है, integral of sec x dx. Now अब मुझे क्या करना है, sec x का फॉर्मूला लगाना है, ठीक है ना। तो फॉर्मूले भी मैं यहाँ लिख देता हूँ, आप फॉर्मूले को रेफर कर सकते हैं, रेफर करके आप integral tan x है log mod sec x plus c, ठीक है ना, इसको आप minus log cos x plus c भी लिख सकते हैं। अब ये माइनस वाला केस जो है हमने आ, समझा था कि कोई क्वेश्चन है जहाँ पे लगाना पड़ सकता है, अदरवाइज मोस्टली हम यही यूज करेंगे, ठीक है। cotx का है log of sin x plus c, ठीक है, और इसी तरीके से cosec क्या बन जाएगा, log of mod cosec x minus cot x, ठीक है ना। ये फॉर्मूले हो गए हमारे पास। अब मुझे क्या करना है, सिर्फ इन फॉर्मूलेज को रेफर करना है। अब देखो यहाँ पे हमने एक और फॉर्मूला पढ़ा था, कोसेक होता है log tan x by two, ठीक है ना, यहाँ पे लिख लेता हूँ। एक फॉर्मूला ये था, ये था log tan pi by four and x by two, ठीक है ना।
ये फॉर्मूला था log mod pi by four plus x by two, ठीक है, ये फॉर्मूले थे। फिर मैंने ये भी आपको बताया था कि ये जो कोसेक में ये log tan x by two या सेक में log tan pi by four n x by two है ना, ये हम जनरली अप्लाई नहीं करेंगे, ठीक है, जनरली हम ये फॉर्मूलेज अप्लाई करेंगे, बट हाँ कहीं पे प्रूव वाला क्वेश्चन मिलता है तब हम इसको लगाएंगे। तो, अम, अब सेक मुझे फॉर्मूला देखना है यहाँ पे, देखिए integrate tan, integrate cot, integrate sec क्या है, log sec plus tan, तो मैं इसको सीधे सीधे लिख लूंगा one upon root two log of mod sec x plus tan x plus c, ठीक है ना। हमने क्या किया, ये वाला फॉर्मूला लगा लिया। अगर मान लीजिए मुझे ये वाला फॉर्मूला लगाता है ना, तो मुझे क्या मिल जाता, one upon root two log of tan pi by four plus x by two, ठीक है ना। तो ये तो मैंने आपको बता दिया कि फॉर्मूला हमें कौन सा लगाना है, the first one log of sec x plus tan x, ठीक है ना, एंड नॉट दिस वन। हालांकि आप अगर ये भी लगाते हो तो कोई गलत नहीं है, दोनों फॉर्मूले ठीक हैं, ठीक है ना, लेकिन बाय डिफॉल्ट हम यही फॉर्मूला लगाते हैं। आगे देखिए, मैं इन फॉर्मूलेज को यहीं रहने देता हूँ, आप फॉर्मूले को रेफर करते जाएं, है ना, एक शीट ऐसे आप बना के रखिए। अभी हमने करा था one plus cos two x, मान लीजिए यहाँ पे, अब ये बहुत सिंपल है, ये दिया होता one minus cos two x root के अंदर वन अपॉन, तो हम क्या करेंगे one upon under root, now what is one minus cos two x, अभी थोड़ी देर पहले मैंने फॉर्मूला लिखा था टू साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है। दोबारा हम वही करेंगे, देखिए वन अपॉन रूट टू बाहर आ गया, साइन स्क्वायर एक्स अलग हो गया, साइन स्क्वायर को मैं साइन लिख लूंगा, रूट के बाहर आ जाएगा, रूट टू को हम बाहर लिख लेते हैं, है ना, ये एग्जैक्टली वही क्वेश्चन बन गया। आगे देखिए वन अपॉन साइन क्या होता है, कोसेक होता है, तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं, कोसेक। अब मुझे करना क्या है, सिर्फ कोसेक आ गया, फॉर्मूला देखना है। कोसेक क्या है, लॉग कोसेक माइनस कॉट, क्या लिख लूंगा मैं इसे, देखिए ये बाहर वन अपॉन रूट टू है, इसको तो लिखना ही पड़ेगा, ठीक है, इसको लिखना पड़ेगा। फिर इसमें मैं फॉर्मूला लिख लूंगा log mod cosec x minus cot x plus c, ठीक है। अगर मैं ये वाला फॉर्मूला लगाना चाहता हूँ तो मैं इसको भी लिख सकता था। देखिए वन अपॉन रूट टू मुझे मिल गया log mod tan x by two plus c, ठीक है। दोनों ही आंसर करेक्ट हैं, लेकिन हम बाय डिफॉल्ट ये पहला वाला लॉग कोसेक माइनस कॉट ये वाला फॉर्मूला जनरली अप्लाई करेंगे। आगे देखिए, यहीं पे अगर मुझे ये दिया हुआ है तो देखिए क्या होगा, वन माइनस कॉस एक्स होता है two sine square x by two, ठीक है, स्प्लिट हो जाएगा। अब देखिए इसको मैं जल्दी जल्दी करता हूँ, रूट टू अलग हो गया, ठीक है। अब ये साइन स्क्वायर रूट के बाहर आ जाएगा तो root two and sine x by two ऐसे हम लिख लेंगे। मैं डायरेक्टली कर ले रहा हूँ, है ना, अब तो आपको समझ में आ जाएगा। वन अपॉन रूट टू बाहर आ जाएगा, one upon sine is cosec x by two, ठीक है। वन अपॉन साइन क्या होता है, कोसेक एक्स बाई टू। ये बात समझ में आई। अब देखिए आगे, अब मुझे सिर्फ फॉर्मूला लगाना है। आप ध्यान दीजिए, कोसेक, सबसे पहले तो कोसेक का फॉर्मूला क्या है, लॉग कोसेक माइनस कॉट, है ना। Integral of cosec x is log cosec x minus cot x. तो कोसेक एक्स बाई टू क्या होना चाहिए, log mod cosec x by two minus cot x by two plus c. एक और चीज देखिए, क्योंकि यहाँ पे x के अलावा मुझे कुछ और मिल रहा है, क्या मिल रहा है इधर, x बाई टू। हमने स्टार्टिंग में समझा था कि जब भी मुझे x की जगह कोई और चीज मिलती है and it is a linear function, जैसे यहाँ पे x स्क्वायर नहीं है, सिर्फ x बाई टू है, तो मुझे उस x का जो भी कोफिशिएंट है, है ना, x का कोफिशिएंट यहाँ कितना है, वन बाई टू, क्योंकि देखिए मैं x के आगे वन लिख सकता हूँ, है ना, तो इसको मैं one by two into x ऐसे लिख सकता हूँ, मतलब ये हाफ इसका क्या हो गया, x का कोफिशिएंट हो गया। हमने रूल समझा था कि जो भी उसका कोफिशिएंट होता है उसको हम वन अपॉन करके मल्टीप्लाई करते हैं। अब ये आंसर आ गया, ठीक है ना। तो वन अपॉन वन बाई टू यानी कि देखिए वन अपॉन मान लीजिए वन अपॉन एक्स है, इसको मैं एक्स लिख सकता हूँ, ठीक है। जो नीचे फ्रैक्शन होता है ना वो उल्टा हो जाता है, है ना, वन अपॉन एक्स जो है वो उल्टा हो जाएगा, तो ये मुझे मिल जाएगा one into x upon one, जो कि मुझे एक्स मिलेगा। बात समझ में आ गई? तो बेसिकली ये मुझे मिल गया two times one upon root two log mod cosec x by two minus cot x by two plus c, ठीक है। अब देखिए टू और रूट टू, इसको मुझे सिंप्लीफाई करना है। This two can be written as under root two into under root two, ठीक है। तो न्यूमरेटर क्या हो गया, root two into root two, एक root two root two cancel हो जाएगा, फाइनल मेरा रिजल्ट हो जाएगा रूट टू लॉग ऑफ, ठीक है। Now this is one of the answer, ठीक है। आप चाहते तो इसमें है ना दूसरा वाला जो फॉर्मूला है वो भी लगा के दूसरा रिजल्ट भी हम निकाल सकते थे, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया। आगे देखिए, यहीं पे अगर मुझे वन अपॉन रूट में वन प्लस कॉस एक्स मिलता, अभी हमने वन माइनस कॉस देखा था, अगर वन प्लस कॉस मिलता हम क्या करते, वेरी सिंपल। देखिए आपको ये देखने में भी लग रहा है कि ये कोई बहुत मुश्किल नहीं है। आ, ये जो वन प्लस कॉस एक्स है, this becomes two cos squared x by two, ठीक है, ठीक है, इतना समझ में आ गया। इसको हम लिख लेंगे वन अपॉन अंडर रूट टू, ठीक है, रूट टू अलग हो गया और कॉस जो है रूट के बाहर आ गया। वन अपॉन कॉस क्या होता है, अब जल्दी जल्दी कर सकते हैं ना। वन अपॉन रूट टू मैंने integral साइन के बाहर ले लिया, वन अपॉन कॉस क्या बन जाएगा, sec x by two d x. अब सेक का मुझे फॉर्मूला लगाना है। देखिए मेरे पास दो फॉर्मूले हैं, एक तो log sec x plus tan x, तो मैं इसको लिख सकता हूं One upon root two into log of sec x की जगह मैं लिख लूंगा x by two plus tan x by two plus c. अब मुझे क्या करना है, इस x by x by two जो मुझे मिला हुआ है इसका कोफिशिएंट क्या है, वन अपॉन टू। उस वन अपॉन टू को जब मैं रेसिप्रोकल करूंगा मुझे मिल जाएगा टू। उस टू को मुझे क्या करना है, इधर मल्टीप्लाई करना है। तो रूट टू ये क्या बन जाएगा, two, two upon root two, root two बनेगा। अभी पीछे हमने क्वेश्चन में समझा था। तो ये हमारा आंसर आ गया। ठीक है, ये आ, वहीं पे हम अगर ये फॉर्मूला नहीं लगाना चाहते हैं और लेट्स से ये फॉर्मूला लगाना चाहते हैं, ठीक है ना, तो ये हो जाएगा one upon root two log mod tan pi by four plus x by two है लेकिन ऑलरेडी एक्स बाई टू है, तो ये हो जाएगा x by four plus c. इसके कोफिशिएंट को हम यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे, ये हो जाएगा रूट टू। ठीक है, आगे देखिए, मुझे बोला है अंडर रूट ऑफ, क्या करेंगे, सिंपल वन माइनस कॉस का फॉर्मूला लगाइए, वन प्लस कॉस का फॉर्मूला लगाइए। वन माइनस कॉस होता है टू साइन स्क्वायर, अब टू एक्स है तो यहाँ आ जाएगा एक्स, ट्रिगोनोमेट्री के हमने फॉर्मूले ये समझे हुए हैं। One plus cos x, one plus cos two x हो जाएगा two cos square x, two से टू कैंसिल, मुझे क्या मिल गया, sine square upon cos square, यानी कि टेन स्क्वायर एक्स। ठीक है, under root of tan square x. ठीक है, स्क्वायर और रूट आपस में हट जाएंगे, सिर्फ tanx बचेगा। tanx का हम फॉर्मूला लिख देंगे क्या, log of sec x plus c. ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब आगे देखिए, इसी क्वेश्चन को हम चेंज करते हैं। आपको बोला है one plus cos and one minus cos. अभी one minus cos one plus cos लिखा था, अगर one plus cos one minus cos होता तो क्या होता, वन प्लस कॉस ऊपर आ जाता कॉस स्क्वायर, नीचे आ जाता साइन स्क्वायर।
ठीक है, और कॉस अपॉन साइन हो जाता कॉट। अब देखिए बड़ी इजीली सॉल्व हो रहा है ये, ठीक है ना। अब कॉस अपॉन साइन हो जाता कॉट स्क्वायर एक्स रूट के अंदर। अब देखिए अंडर रूट कॉट स्क्वायर यानी कि ये बन जाता cotx, cotx का फॉर्मूला हम क्या लिखते हैं, minus, sorry log sine x, तो हम इसको लिख लेते हैं log mod sine x plus c, ठीक है। यहीं पे अगर मान लीजिए cos 2x के बजाय सिर्फ cos x होता है ना, अब ये आप लोग को बन जाएगा ना। What is 1 plus cos, 2 cos square x by 2, 2 sine square x by 2, 2 and 2 cancel, cos upon sine हो गया cot x by 2, ठीक है ना। स्क्वायर मिलेगा, रूट मिलेगा, दोनों आपस में हट जाएंगे, cot of x by 2। Now what is cot of x by 2? Cot of x by 2 का integral है log sin x। हम इसको क्या लिखेंगे, log mod sin, यहाँ पे x की जगह मुझे क्या मिल गया, x by 2 मिल गया। तो मैं क्या करूंगा, x by 2 का कोफिशिएंट 1 by 2, उसको फिर से जब 1 अपॉन करूंगा तो वो मुझे 2 मिल जाएगा। तो this will be my answer, 2 log sin x by 2 plus c, ठीक है ना। ये समझ में आया, 1 प्लस cos x मुझे क्या मिलेगा। यहीं पे अगर मुझे 1 minus cos 1 plus cos मिलता तो वो भी मैं इसी तरीके से, है ना, बहुत इजीली कर लेता। देखिए 1 plus cos and 1 minus cos, right. What is 1 minus cos, what is 1 plus cos, sine upon cos हो गया tan, ठीक है, 2 और 2 कैंसिल, tan स्क्वायर रूट के अंदर से बाहर आ गया। Tan का formula log of, uh, sec, log of sec x by 2। अब x का कोफिशिएंट हाफ है, उसको जब रेसिप्रोकल करेंगे 2 बन जाएगा। This will be my answer, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया। आगे देखिए, अब ये तो आपने देखे जितने भी हैं अंडर रूट के अंदर हमें कॉस मिल रहा था, साइन मिलता तो क्या करते हैं। अब देखिए साइन का मैं एक फॉर्मूला तो आपको बता चुका हूं, बट वो भी हमें कब लगाना है, कैसे लगाना है, वो समझ हमें हो। अब क्वेश्चन हमें दिया हुआ है, आपको बोला 1 अपॉन रूट में 1 प्लस साइन टू एक्स। अब देखिए यहाँ पे एक प्रॉब्लम आ गई। प्रॉब्लम ये आ गई कि 1 प्लस साइन टू एक्स हमने पढ़ा था cos x minus sine x, sorry plus sine x का होल स्क्वायर। अब अगर मैं वो वैल्यू इधर पुट करता हूं तो ये हो जाएगा वन अपॉन अंडर रूट में cos x plus sine x का whole square d x integral. अब ये रूट और स्क्वायर हट जाएगा, चलो मैंने रूट और स्क्वायर हटा दिया, लेकिन बात बनी नहीं। बात इसलिए नहीं बनी क्योंकि नीचे मुझे कॉस और साइन का सम मिल गया। अब क्या करूं, मैं फंस गया। ठीक है, तो घबराने की बात नहीं है। हम एक काम करते हैं, अभी तक हमने कॉस के क्वेश्चंस किए थे, हमें साइन को कॉस में तो बना सकते हैं, ये तो हमें मालूम है। हाँ, टेंथ क्लास में हमने पढ़ा है साइन को कॉस में बनाया जा सकता है। अब देखिए साइन को कॉस में बनाने के दो तरीके, एक हमने टेंथ में पढ़ा है, एक इलेवेंथ में पढ़ा है। आ, एक तो मुझे मालूम है साइन थीटा जो है कॉस 90 माइनस थीटा होता है, cos 90 minus theta is sine theta. और दूसरी चीज कॉस 90 प्लस थीटा होता है माइनस साइन थीटा। इसका मतलब साइन थीटा अगर मुझे चाहिए तो मैं minus of cos 90 plus theta ये भी लिख सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं साइन टू एक्स को क्या कर सकता हूँ, या तो ये फॉर्मूला लगाऊं या तो ये फॉर्मूला लगाऊं। ठीक है, मैं दोनों ही फॉर्मूले लगा सकता हूँ। आ, हम ये फॉर्मूला यूज कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे जो x है, है ना, थीटा को अगर मैं x से रिप्लेस करता हूँ, ये x मेरा पॉजिटिव ही रहेगा। ये करेंगे तो नेगेटिव हो जाएगा, नॉट अ प्रॉब्लम, हम करके देखते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, 90 प्लस थीटा, देखिए sine theta is minus cos 90 plus theta, ये फॉर्मूला लगा लेंगे हम, है ना। कॉस 90 प्लस थीटा होता है एक्चुअली माइनस साइन थीटा, जिसका माइनस साइन मैं दूसरी तरफ शिफ्ट कर दिया है मैंने। तो ये जो है हो जाएगा। अब यहाँ पे थीटा की जगह क्या है, पूरा का पूरा टू एक्स, ये हो जाएगा वन अपॉन रूट वन। अब इस साइन टू एक्स को हटा के मैं क्या करूंगा, माइनस कॉस 90 प्लस थीटा की जगह टू एक्स डाल दूंगा। ठीक है, अब आगे बहुत इजीली ये सॉल्व हो जाएगा। देखिए वन माइनस कॉस मिल गया मुझे। अब मुझे मालूम है one minus cos whatever is, यहाँ पे जो भी वैल्यू है उसका हाफ यहाँ पे आएगा। ये हमने समझा हुआ है ट्रिगोनोमेट्री में। अगर यहाँ टू एक्स के बजाय सिर्फ एक्स होता तो यहाँ पे एक्स अपॉन टू आता, अगर यहाँ पे फोर एक्स होता तो यहाँ पे मुझे टू एक्स मिलता, यहाँ पे मुझे थ्री एक्स मिलता तो यहाँ पे मुझे थ्री एक्स बाई टू, मतलब यहाँ जो भी है उसका हाफ इधर आएगा। ठीक है, तो हम वही रूल यहाँ पे लगाएंगे। Sorry, this is not cos square but sine square, I am sorry. ठीक है ना, वन माइनस कॉस जो है टू साइन स्क्वायर होता है।
ये हो जाएगा अंडर रूट वन माइनस, ठीक है, cos whatever will be two sine square this whole thing upon two. अब देखिए दोनों को हाफ करते हैं, है ना। मुझे मालूम है अगर a plus b upon two है उसको मैं a by two and b by two ऐसे लिख सकता हूँ, है ना। तो पाई बाई टू यानी 90, और 90 को जब हाफ करूंगा 45 मिलेगा। 45 को हम कैसे लिखते हैं, पाई बाई फोर लिखते हैं, ठीक है। पाई बाई टू का हाफ किया, पाई बाई फोर मिला। टू एक्स को जब हाफ करेंगे टू टू कैंसिल हो जाएगा, मुझे सिर्फ एक्स मिलेगा, राइट। अब आगे रूट टू अलग हो जाएगा, साइन स्क्वायर जब रूट के बाहर आएगा सिर्फ साइन बचेगा, ठीक। Now what is one upon sine? Cosec. One upon root two बाहर, वन अपॉन साइन क्या बन गया, ये बन गया। अब कोसेक का फॉर्मूला क्या है, log of cosec minus cot, ठीक है। दूसरा, दूसरा फॉर्मूला है log of tan x by two plus c, है ना। तो हम अभी ये वाला लगा लेते हैं, ऐसे तो वो वाला भी तो ये हो जाएगा one upon root two log of, ठीक है ना, log of tan x by two. देखिए इधर जो भी है उसका हाफ इधर आ रहा है, तो इधर जो भी है यानी पाई बाय फोर है तो उसका हाफ। देखिए पाई बाय फोर को फर्दर आधा करो, पाई बाय एट आ जाएगा। एक्स को आधा करो, ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। अच्छा, एक्स का कोफिशिएंट वन है तो हमें आगे मल्टीप्लाई कुछ करने की जरूरत नहीं है। This pi by four is constant, तो उसकी चिंता हमें करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बात समझ में आ गई? So this is the answer for what, one upon root में one plus sine two x, ठीक है ना। हम चाहते तो इसमें माइनस वाला फॉर्मूला भी लगा सकते थे। देखिए मैंने इसको क्या लिखा, one upon root one plus sine, अभी हमने क्या किया था, 90 प्लस थीटा किया था ना, तो हम साइन टू एक्स को लिख सकते हैं कॉस 90 माइनस टू एक्स, ऐसे लिख सकते हैं। Sine theta is cos 90 minus theta, तो हम इसको कॉस ऐसे भी लिख सकते थे, ठीक है, ऐसे भी लिखा जा सकता था। और हम इसको प्रोसीड करते, one plus cos is what, two cos square this whole thing by two, यानी कि pi by four and minus x, ठीक है। अब क्या करना है, ये रूट टू तो बाहर आ गया, अलग हो गया, और कॉस अलग हो गया। One upon cos is sec, ठीक है, sec pi by four minus x and d x, ठीक है, ये मुझे मिल जाता। अब मैं क्या करता, यहाँ पे सेक का फॉर्मूला लगाता, सेक का फॉर्मूला लगाता। अभी देखो पीछे जो मैंने मेथड से किया था, मैंने ये फॉर्मूला लगाया था, तो इसमें मैं ये वाला फॉर्मूला लगाता हूँ, ठीक है, और टेन वाला एंड नॉट दैट वन, ठीक है ना। ये दो पेयर है और ये दो पेयर है, तो मैं सेक वाला फॉर्मूला लगाता हूँ। अब देखिए सेक क्या कहता है, log of tan pi by four plus x by two, तो मैं इसको लिख लूंगा वन अपॉन रूट टू तो है ही, log of mod tan bracket pi by four plus x by two. अब यहाँ पे एक्स क्या है, दिस होल थिंग, ये हो जाएगा pi by four minus x upon two mod close plus c. इसमें एक और चीज, एक्स का जो कोफिशिएंट माइनस वन है उसे मुझे यहाँ पे रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी बाहर माइनस आ जाएगा, ठीक है। तो this is one upon root two log mod ten, है ना। अब इसको सॉल्व करना पड़ेगा, pi by four plus pi by eight minus x by two, ठीक है, प्लस सी, ये मुझे रिजल्ट मिल जाएगा। इसको मुझे सॉल्व करना पड़ेगा, तो three pi by eight minus x by two, तो ये भी करेक्ट है, है ना, दिस इज नॉट, हमने बस फॉर्मूला ठीक अगर अप्लाई किया है, my answer is always correct, ठीक। ये आपने देखा। अब आगे देखिए, इसको भी हम वैसे ही प्रोसीड कर सकते हैं, ठीक है। One upon root one plus, ठीक है, कॉस ऑफ 90 प्लस थीटा, ऐसे लिख सकते हैं। अभी हमने फॉर्मूला समझा था, माइनस है तो प्लस बना दो, कॉस प्लस थीटा आएगा, माइनस है माइनस ही रहने दो, कॉस 90 माइनस थीटा फॉर्मूला हम लगा सकते हैं। What is one plus cos, two cos square, इसका हाफ, पाई बाई टू का हाफ पाई बाई फोर। अब जल्दी जल्दी मैं कर लेता हूँ, ठीक है। अब ये क्या बन गया, वन अपॉन रूट टू बन गया। कॉस जो है ये one upon cos, now what is one upon cos, sec. अब मुझे सिर्फ इसमें फॉर्मूला लगाना है। अब देखिए सेक में फॉर्मूला क्या लगेगा, लॉग टेन। अच्छा, मैं ये वाला फॉर्मूला लगा रहा हूँ क्योंकि ये मुझे लिखने में थोड़ा इजी पड़ रहा है बोर्ड की जगह देख के, अदरवाइज आप ये फॉर्मूला भी लगा सकते हैं। Again you are free to apply any of the formula. Generally हम ये फॉर्मूले लगाते हैं जैसे कि मैं बताते आ रहा हूँ, है ना। जब कोई प्रूव करने वाला क्वेश्चन आता है तब हम देखते हैं ये करना है कि वो करना है, ठीक है ना। बाकी हाँ, फॉर्मूला कोई भी आप लगाइए, कोई फर्क नहीं पड़ता। लॉग मॉड टेन, ठीक है, मैं यहाँ लिख लेता हूँ। फॉर्मूला क्या कहता है, pi by four plus x by two, तो हम लिख लेंगे pi by four plus x by two, x की जगह क्या है, pi by four plus x by two already है, उसको भी मुझे फर्दर हाफ करना है, तो ये क्या बन जाएगा। अच्छा, दूसरी चीज, एक्स का कोफिशिएंट क्या है, वन बाई टू, तो मुझे उसका रेसिप्रोकल यानी कि टू मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। टू और रूट टू बन जाएगा सिर्फ रूट टू, पीछे हमने क्वेश्चंस में समझा हुआ है। लॉग मॉड टेन, ठीक है, pi by four, pi by four upon two यानी कि पाई बाई एट, और x by two upon two यानी कि x by four. Pi by four और पाई बाई एट हो जाएगा थ्री पाई बाई एट, ठीक है ना, और ये हो जाएगा x by four plus c. ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। आगे देखिए, क्वेश्चन आपको दिया हुआ है one minus sine two x, one plus sine two x. अब देखिए यहाँ पे एक मेथड तो वही है कि मैं इसको कॉस में कन्वर्ट कर लूँ, फॉर्मूला लगा लूँ। दूसरा one minus sine two x क्या हो गया, cos x minus sine x whole square, है ना। मैं इस मेथड से बता दे रहा हूँ क्योंकि कॉस में कन्वर्ट करना तो पीछे दो क्वेश्चंस में आपने सीख लिया। ऐसे सिचुएशन में हम ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज हमें कॉस में कन्वर्ट करना पड़ता है। अगर सिंगल सिर्फ न्यूमरेटर होता या सिर्फ डिनोमिनेटर होता, हम जनरली कॉस में कन्वर्ट करते हैं। तो one minus sine cos minus sine whole square, one plus sine हो जाएगा cos x plus sine x whole square, ठीक है। अब देखिए स्क्वायर स्क्वायर रूट सब हट जाएगा, क्या बच गया मेरे पास, इतना आ गया। फिर गाड़ी अटक गई। देखिए इसको हम जब भी साइन कॉस साइन कॉस मिलता है, आप न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को कॉस से डिवाइड कर दीजिए, ये मुझे मिल गया। अब देखिए मैं जब इसको स्प्लिट करूंगा, कॉस अपॉन कॉस वन हो जाएगा, साइन अपॉन कॉस टैन बन जाएगा, cos upon cos sine upon cos. अब very important, one minus tan x one plus tan x, sorry one minus tan x one plus tan x, याद रखना ये होता है tan pi by four minus x, tan forty five minus x. अगर ये one plus x upon one minus tan x मिलता तो ये pi by four plus x होता। ऊपर वाला साइन इधर पे आएगा, तो अभी मैं इसको माइनस कर देता हूँ जो मेरा ओरिजिनल क्वेश्चन था, ठीक है ना। आ, कैसे आया, tan pi by four minus x में हम tan A minus tan B का फॉर्मूला अगर लगाते हैं, तो हमें ये रिजल्ट मिल जाता है। ठीक है, ये मैंने आपको ऑल्टरनेट मेथड बताया है, अदरवाइज आपके पास जो है हाँ, one minus sine two x और one plus sine two x को कॉस में कन्वर्ट करके जो पीछे क्वेश्चन किया था वो मेथड है ही। ठीक है, आ, मैं इसका पहले एक्सपेंशन करके दिखा देता हूँ। देखिए tan 45 माइनस एक्स, अब मुझे मालूम है tan ए माइनस बी क्या होता है, राइट। ए की जगह क्या है 45, tan 45, tan 45 कितना होता है 1 माइनस tan b, b की जगह क्या है x, 1 plus tan A tan B, tan A कितना है, ए कितना है 45, तो tan A यानी tan 45, tan 45 होता है 1, tan B हो गया x, tan x, 1 को मल्टीप्लाई करो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो 1 माइनस tan 1 प्लस tan मिल गया मुझे ये। तो ऐसे ये फॉर्मूला बना है। आगे क्या करना है मुझे, सिर्फ फॉर्मूला लगाना है, integral of tan x। Now what is integral of tan x? Log of sec। अब देखिए मैं इसको लिख सकता हूं log of mod sec this thing। अब एक और चीज, x का कोफिशिएंट माइनस वन, तो मुझे यहाँ पे वन अपॉन माइनस वन यानी कि माइनस वन लगाना है। ठीक है, तो minus log cos, minus log sec pi by four minus x. अब देखिए मुझे ये सामने माइनस अच्छा अगर नहीं लग रहा है, व्हाट आई कैन डू, मैंने आपको बोला था कई बार हम ये दूसरा फॉर्मूला भी लगा सकते हैं। मैं इस integral tan x को लिखूंगा minus log tan pi by, sorry not tan, है ना, tan को तो हम इंटीग्रेट कर रहे हैं, तो tan x क्या है माइनस लॉग cos x, तो मैं लिख लूंगा माइनस लॉग कॉस जो भी ब्रैकेट के अंदर है। अब x का कोफिशिएंट माइनस वन मुझे यहाँ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो उस सिचुएशन में ये माइनस जो है प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये मेरा रिजल्ट आ जाएगा। तो देखिए या तो आंसर है माइनस लॉग सेक या फिर आंसर है लॉग कॉस दिस। ठीक है ना, तो ये आपने देखा कि अगर हमें स्क्वायर रूट फंक्शन मिलता है और साथ में कॉस मिलता है या साइन मिलता है स्क्वायर रूट के अंदर, तो उसमें हम ये tan और सेक कोसेक वाले जो फॉर्मूलेज हैं वो कैसे अप्लाई करते हैं। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया।